सब्सक्राइब करें सिन टेक्निकल चेनल को और प्रेर्स करें इस बैल आइकों को ताकि आपको मिल सके विडियो की नोटिफिकेशन सब से पहने Hello friends, friends आज का मारा वीडियो गा टोपी के Potentiometer क्या होता है? Potentiometer की testing multimeter से किस तरह की जाती है? आज की सोडिय में practically समझने वाले है आज की सोडिय में just time इसकी testing सीखने वाले है आगे चलके हम इसको उपर detail में वीडियो बनाएगे कितने टाइप की होते हैं, हार एक टाइप को डिटेल में समझेगे, आगे आज के सुटियम जास्ट हम इसकी टेस्टिंग सीखने वाले है, तो फ्रेंस बैसिकली पोटेंशोमिटर और कुछ नहीं होता, वेरियेबल रेजिस्टर होता है, जिसके अंदर वेरियेबल रेजिस्टेंस होता है, जब केसी भी डिवाइस के साथ कनेक्ट कर, इसके रेजिस्टेंस को कम या जादा कर, उसकी करेंट को कंट्रोल कर सकते हैं, बैसिकली ये बहुत सारी, बहुत देटमिज सभी जगा यूज़ किया जाता है, हमारे पास ये जो potentiometer है, ये जो potentiometer है, 10 kilo ohm का potentiometer है, और इसे हम VFD की speed को कंट्रोल करने के लिए industry में यूज़ करते हैं, ये देखा जाए तो हमारे पास mobile repairing के लिए जो heater होता है, उस heater की card है, जिसमें एक potentiometer connect है, जिसे हम hitting को कमिये जादा कर सकते है तो फेंट से basically potentiometer हर एक जगा पर यूज़ किये था है जहां पर भी हमें किसी भी चीज़ की speed को hitting को control करना होता है वहाँ पर हम potentiometer का use करते है तो चलिए आज की sodium justice में से testing सीखना है तो testing सीखने से पहले हम इसका construction area में समझ में आगा है तो हम इसकी testing आसानी से कर सकते है चलिए पहले हम इसका construction समझ लेते है तो suppose यह हमारे पास यह एक resistance है resistance में क्या होता है यह तीन आपको पीन नजर आ रही है यह आप इसका diagram दिया है बर सही नहीं दिख रहा है तो यह एक number और तीन number इसमें क्या है यह एक number है यह 3 number है और उपर वाला 2 number है तो एक number और तीन number क्या होती है इसकी coil होती है चुकि यह 10 kilo ohm का है तो इक number और तीन number के वीच में total resistance तैन kilo ohm होगा यदि आप इसे 10 किलो ओम से उपर के रेंज में सेट करें मल्टिमिटर को और इससे यदि आप दोनों प्रोप से नापे तो यहाँ पर आपको 10 किलो ओम नजर आएगा विसम प्रैक्टिकली करके भी देखने वाले है यहाँ पर वाले जो बत जिसका पोर्ट का नहीं है याँ पर यहाँ ने पर यहाँ पर आप की ते यहाँ यहाँ पर है इसे हमने थोड़ा और टर्म न किया तो यहां पर आया 5 kilo ohm 6 kilo ohm और यहां पर इसका रेजिस्टेंस बढ़ता जाता है तो यह तो इसका जासके गंस्ट्रक्शन था हम इसके थोड़ा और अच्छे से समझें तो यह समझ लो यह हमारे पास potentiometer के 3 प्रोव है यह है potentiometer का देख यहां पर है तो 3 km वाइपर जैसे जैसे यहां पर आएगा तो resistance कम यह जादा होता रहेगा तो जैसे इसके simple working होती है जैसे जैसे हम potentiometer को घुमाते जाते हैं तो वाइपर कम यह जादा कर तो resistance को कंट्रोल करता है और resistance के दुआना किसी भी device के current को कम यह जादा किया जा सकता है ओहम के नियम से चलिए construction हमें समझ में आ गया अब इसकी testing किस तरह की जाएगी यह समझ लेते हैं यह हमारे पास जो port है 10 km का है तो पहले हम करते हैं जो multimeter हमारा है multimeter को हम पहले set कर लेते हैं ohm की range पे इसे ohm की range पे हम set कर लेते हैं और इसे अभी हमने 10 km पे set करके रखा है चलिए अब हम पहले एक number और जो तीन number है हमारा यहाँ पे जो एक number है और यह तीन number है यहाँ पे हम इसका resistance measure कर लेते हैं चलिए एक number और तीन number में देखते हैं कितना बता रहा है यहाँ पे 10 kilo ohm इसने बताना चाहिए पूरा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 10 kilo ohm दिखा रहा है अभी यह कितना दिखा रहा है यहाँ पे दिखा रहा है 2.76 आप इसकी टेस्टिंग यहाँ पर समझने वाली है यहाँ पर हमें क्या करना है इससे गुमा गुमा कर देखेगे जब हम इससे रोटेट करेगे तो इसका रेजिस्टेंस एक्तम सिस्टेमेटिक बढ़ना चाहिए यदि हमारा पोटेंशिमेटर सही है तो अब हमारा कितना बता रहा है थ्री पॉइंट, टू पॉइंट देखे इसका रेजिस्टेंस वेरी हो रहा है अब हम इससे थोड़ा सा रोटेट करेगे तो इसने थोड़ा ही कम यह ज़ादा होना चाहिए देख सकते आप तो इससे थोड़ा थोड़ा रोटेट करते है देखे थोड़ा थोड़ा तो इसका रेजिस्टेंस आप देखने, कभी 4 हो जा रहा है सही हमारा पोटेंशिमीटर है यह है सही नहीं है हम देखते हैं ग Всемारा एकट्वल पोटेंशिमीटर तो चलिए इस-पोटेंचेमेठर की टेश्टिंग हम सीख लेते हैं इसने उसने वायर कनेक्ट करके रखा है ताके दिर पर आप इसी तरह नेक्ट करें, जो इसका रीडवाला वायर है, ब्लू वायर तीन नंबर में connect है, और ब्राउन वाला एक में है, ब्लू वाला तीन में है, और रेट वाला दो में है, that means, ब्राउन और जो ब्लू वायर है, हमारी कोईल है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, अब इसे set कर लेते हैं, मल्टी मेटर को पहले, चलिए हमन रहा है चलिए अब हमें क्या करना है यह तो जेस्टिस की कोईल हुई अब हमें एक वायर कोई भी निकाल लेना है सपोस हमने यहां से ब्लू आला निकाल लिया अब हम यहां से इसे रेड में कनेक्ट कर लेते हैं यहां पर ब्लू आला वायर निकालने के बार हम क्या करते हैं नमबर और ती नमबर के बीच में टेस्टिंग करते है तो अभी यहां पर कितना resistance दिखा रहा है हम पहले देख लेते हैं इसे पहले अच्छी से tight कर लेते हैं तो यह अभी दिखा रहा है 6.94 अब हम इसे दीरे-दीरे कम ज़्यादा करते हैं देख सकते हैं आप दीरे-दीरे हम इसे बढ़ा रहे हैं तो इसका resistance एकदम दीरे-दीरे बढ़ रहा है स्मूतली एकदम बढ़ रहा है देख सकते हैं आप एकदम ब्लू में लगाते तो क्या होगा अभी हम पहले देख लेते हैं टोटल रेजिस्टेंस कितना इसका टेन किलो ओम अभी हम ने से इतने पर छोड़ दिया कितना है 6.24 इसे हम नोट कर लेते हैं 6.24 तो यह हमारा आया था ब्राउन के साथ अब हम इस वायर को ब्राउन से निकाल रहा है तो इसके बाद यह लिखा रहा है हमने ब्लू और अद्रेड में लीकले किया तो इसका क्या मतलब हुस यह समझ लेते हैं इससे वैसे होता कुछ नहीं है आप इस से ऑक पर है शाया है तो इसको रोटेट कर तो रेजिस्टेंस एक दम धीर धीर है कम ये जा़दा होन तो आमारा एक वायर ब्राउन है, और तीन नमबर जो है, वह ब्लू है, और दो नमबर इसका आउट पुट है, हमने पहले किया, ब्राउन और रेट के साथ लिया, तो कितना बताया, 6.24, तो यहां से यहां तक का जो रेजिस्टेंस था, 6.24 था, अब हमने का किया, इस सब कर सकते हैं तो friends I hope आपको हमारा ये है वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो कैसे लाए कमेंट समझे जरूर बताए और इस वीडियो के टोबिक से लिटेट जो भी डावट सों से कमेंट समझे जरूर पुछे हम पूरी कोशिश के लिए उसको जवाब दे सके तो friends आज के लिए इतना ही Thanks friends